Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends, इस वीडियो में हम लोग बिहार पुलिस फायरमैन का जो पेपर 15/12/2013 को हुआ था उसके जो क्वेश्चन पेपर हैं उसको इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं। फ्रेंड्स, इससे पहले हम लोगों ने 2018 में बिहार फायरमैन का जो पेपर हुआ था उसको कवर किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि रेगुलर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन देखिए। पहला क्वेश्चन है कि प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं का नारा किस घटना का परिणाम है। फ्रेंड्स, क्वेश्चन पेपर को पूरा लगाइए और देखिए कि कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं। अपना स्कोर वीडियो के लास्ट में जरूर कमेंट करके बता देंगे। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, Boston tea party. Boston tea party की घटना जो है 16 दिसंबर 1773 ईस्वी को हुई थी और यह जो घटना थी इसी को अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का तात्कालिक कारण माना जाता है। बोस्टन टी पार्टी की घटना का नायक कौन था? तो सैमुअल एडम्स था। ध्यान रखिएगा, अमेरिका को पूर्ण स्वतंत्रता कब प्राप्त हुई थी? तो 4 जुलाई 1776 को अमेरिका को पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था? तो देखिए फ्रेंड्स, जालियांवाला बाग हत्याकांड जो है 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। डेट सहित आपको याद रखना है। और उस समय वायसराय पूछा जाता है कौन था, तो लॉर्ड चैम्सफोर्ड था। और यह घटना पंजाब के अमृतसर में हुई थी। Option number A right answer हो जाएगा। भारत एक खाली स्थान दिया हुआ है, राष्ट्र है, तो भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। Option number A correct answer हो जाएगा। भारत में दलविहीन जनतंत्र की परिकल्पना किसने प्रस्तावित की थी? तो दलविहीन जनतंत्र की परिकल्पना जयप्रकाश नारायण ने प्रस्तावित किया था। Option number B right answer इसका हो जाएगा। भारत के किस प्रधानमंत्री ने श्रीलंका में भारतीय शांति सेना भेजी थी? तो भारतीय शांति सेना उन्नीस सौ सत्ताईस, सतासी में उस समय प्रधानमंत्री राजीव गांधी थे, इन्होंने ही भारतीय शांति सेना श्रीलंका में भेजी थी। Option number C correct answer हो जाएगा। इनमें से राष्ट्रीय राजनीतिक दल कौन सा है, यानी कि नेशनल पॉलिटिकल पार्टी इनमें से कौन सा है? तो correct answer option number C हो जाएगा, बहुजन समाज पार्टी। बाकी देखिए national conference, Telugu Desam party और अकाली दल ये क्षेत्रीय पार्टी हैं या फिर कह सकते हैं राजकीय पार्टी हैं। ठीक है, बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक का नाम याद रखिएगा, कांसी राम जी हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए हम जनता के द्वारा है, किसने कहा था? तो फ्रेंड्स, यह जो स्टेटमेंट है अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन जी का है। अब्राहम लिंकन 1860 में अमेरिका के राष्ट्रपति बने थे। संघवाद का क्या अर्थ है? तो देखिए फ्रेंड्स, संघवाद का अर्थ होता है संघ और राज्य के बीच सत्ता का विकेंद्रीकरण। Option number A correct answer हो जाएगा। फ्रेंड्स, इससे पहले हम लोगों ने 2018 में बिहार फायरमैन का जो पेपर हुआ था उसके क्वेश्चन पेपर को हमने कवर किया है। लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर देख लीजिएगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 का उद्देश्य नहीं है।
तो देखिए 1986 में जो शिक्षा नीति आई थी यह भारत की दूसरी शिक्षा नीति थी, ठीक है फ्रेंड्स, और इसका उद्देश्य नहीं पूछा गया है, तो चारों ऑप्शन आपके सामने हैं, पढ़ लीजिए। राष्ट्र के विकास के लिए उच्च स्तर की शिक्षा का एकमात्र मार्ग है, बिल्कुल करेक्ट है। शिक्षा समाजवाद, धर्मनिरपेक्षता और लोकतंत्र को मजबूत बनाती है, बिल्कुल सही है। शिक्षा सिर्फ उनके लिए है जो इसमें रुचि रखते हैं, ये गलत है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। बाकी देखिए पिछड़े वर्गों के लिए शिक्षा की सही व्यवस्था होनी चाहिए, ये भी सही है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका उद्देश्य नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लोकतंत्र को सफल बनाने के लिए क्या करना चाहिए? तो देखिए फ्रेंड्स, लोकतंत्र को सफल बनाने के लिए बेरोजगारों को रोजगार देना चाहिए, सिर्फ शिक्षित लोगों को मतदान का अधिकार देना चाहिए, ये गलत दिया हुआ है। सुदृढ़ पंचायती राज होना चाहिए, बिल्कुल सही है। और नागरिकों को ईमानदार और उत्तरदायी होना चाहिए, ये भी सही है। तो देखिए पहला, तीसरा और चौथा ये सही है। तो देखिए पहला, तीसरा और चौथा ऑप्शन नंबर बी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नस्लवाद का अर्थ होता है, तो नस्लवाद का अर्थ होता है रंगभेद करना, ठीक है। Option number A right answer हो जाएगा। अक्सर आप अमेरिका में सुनते हैं कि वहाँ पर नस्लभेद नीति चलती है, गोरे और काले लोगों के बीच अक्सर वहाँ पर भेदभाव किया जाता है, काले लोगों के साथ भेदभाव होता है, गोरे लोग करते हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर निम्नलिखित में से किसके साथ संबंधित नहीं थे? नहीं पूछा गया है, तो बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राज्य पुनर्गठन आयोग। देखिए राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष फजल अली थे, ठीक है, ध्यान रखिएगा, तो इससे नहीं जुड़े थे, बाकी जो है सभी से बाबा साहब अंबेडकर जुड़े हुए थे। महिलाओं के मताधिकार से संबंधित सफरागेट्स मूवमेंट किस देश में चलाया गया था? फ्रेंड्स ये प्रश्न ऑलरेडी मैंने कई बार आपको कराया है, तो राइट आंसर ये ग्रेट ब्रिटेन में चलाया गया था। और ध्यान रखिएगा ये सफरागेट्स मूवमेंट जो था ये किस लिए चलाया गया था? तो महिलाओं के मताधिकार के लिए। क्लियर। देखिए राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल होता है, आप सभी को पता है, छः वर्ष का होता है, लोकसभा के सदस्य का पाँच वर्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पंचायत समिति के सदस्य अक्सर खाली स्थान दिया हुआ वर्ष के लिए चुने जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये चुने जाते हैं पाँच वर्ष के लिए। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि फ्रांस में आतंक का राज किसके शासनकाल को कहते हैं? तो फ्रांस में आतंक का राज किसके शासनकाल को कहा जाता है? ये कहा जाता है लुई सोलहवां का, ठीक है। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? तो फ्रांस की क्रांति हुई थी सत्रह सौ नवासी में, और उस समय फ्रांस का शासक कौन था? तो लुई चौदहवां था, ठीक है। ये सोलहवां दिया हुआ है, उस समय लुई चौदहवां था, ध्यान रखेंगे, ठीक है। यहाँ मैं लिख देता हूँ लुई चौदहवां, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। हाँ, अब देखिए गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर होने वाला वर्ष पूछा जा रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स गांधी इरविन समझौता जो है यह हुआ था 4 मार्च 1931 को, ठीक है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और ये जो हस्ताक्षर हुआ था उसके बाद महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि इनमें से कौन सा देश द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान धुरी राष्ट्र गुट का सदस्य नहीं था? धुरी राष्ट्र गुट का सदस्य नहीं पूछा जा रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा बताइए? सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा चीन, ठीक है। बाकी इटली, जर्मनी, जापान धुरी राष्ट्र थे और एक तरफ मित्र राष्ट्र थे, ठीक है।
चलिए, और द्वितीय विश्व युद्ध हुआ कब था? तो ये उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर के 1945 तक हुआ था, छः वर्षों तक चला था। अगर डेट पूछा जाए तो डेट भी याद रखना है, 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर के 2 सितंबर 1945 तक। क्लियर। तात्कालिक कारण क्या था दूसरे विश्व युद्ध का? तो जर्मनी का पोलैंड पर आक्रमण था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन राष्ट्र संघ का अंग नहीं है? तो राष्ट्र संघ का अंग है सभा, परिषद, सचिवालय, विश्व स्वास्थ्य संगठन नहीं है। Option number D correct answer इसका हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र का चार्टर कहाँ तैयार हुआ था? तो देखिए फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र का चार्टर जो है ये पूछा जाता है, ये तैयार हुआ था सैन फ्रांसिस्को में। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई थी? तो ध्यान रखिएगा 1945 में हुई थी, ठीक है, ध्यान रखिएगा 1945 में। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? तो गांधी जी भारत लौटे थे 1915 को, 9 जनवरी 1915 को, और 9 जनवरी के दिन इसीलिए प्रत्येक वर्ष प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। उसके बाद देखिए, इनमें से कौन सी घटना द्वितीय विश्व युद्ध के परिणाम नहीं है? द्वितीय विश्व युद्ध का परिणाम नहीं है राष्ट्र संघ का गठन। देखिए राष्ट्र संघ का गठन जो है यह प्रथम विश्व युद्ध का परिणाम है। इसका गठन कब हुआ था? तो 10 जनवरी 1920 को, ठीक है, 10 जनवरी 1920 को। इसके संस्थापक का नाम पूछे तो वुडरो विल्सन थे। इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जेनेवा शहर में है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि मानव और नागरिकों का अधिकार की घोषणा पत्र के बारे में क्या गलत है? चारों ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, गलत पूछा गया है, ठीक है, तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, इसमें स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुत्व को अपनाया गया, option number B right answer इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इसमें से सुमेलित करना है आपको, तो इसमें से सुमेलित कौन सा है, सुमेलित, सही सुमेलित बताना है आपको। तो right answer option number C हो जाएगा, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस की स्थापना 1925 में डॉक्टर हेडगेवार ने किया था, ठीक है। ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना 1920 में हुआ था, इसकी स्थापना किसने किया था? तो एन एम जोशी ने किया था, एन एम जोशी ने किया था, ध्यान रखिएगा। औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात किस नेता के नेतृत्व में जाट काफी शक्तिशाली हुए? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चूड़ामन के नेतृत्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि पेशावर एवं काबुल किसके माध्यम से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं? तो पेशावर एवं काबुल जो है ये जुड़े हुए हैं खैबर दर्रा के माध्यम से, ठीक है, option number A right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फर वनस्पति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? फ्रेंड्स इससे पहले हम लोगों ने है बिहार पुलिस फायरमैन के लिए कम से कम 13 से 14 वीडियो कवर किया हुआ है, ठीक है, सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जरूर देख लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स राइट आंसर इसका हो जाएगा option number C alpine one, ठीक है, option number C alpine one हो जाएगा। उसके बाद देखिए नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो नाथुला दर्रा जो है सिक्किम में है, ठीक है, नाथुला जेलेस्पा ये भी पूछा जाता है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि वनस्पति जो विषुवत रेखीय वनों से संबंधित नहीं है, नहीं पूछा गया, वह कौन सी वनस्पति है?
तो राइट आंसर हो जाएगा अकेसिया, ठीक है, अकेसिया। फ्रेंड्स इसी तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। देखिए नदी जो बिहार की शोक कहलाती है, तो बिहार की शोक कोसी नदी को कहा जाता है। बंगाल का शोक दामोदर नदी को कहा जाता है, ठीक है। देखिए चंद्रग्रहण की पूर्ण अवधि है, तो माफ कीजिएगा चंद्रमा की घूर्णन अवधि है, चंद्रमा चंद्रमा की घूर्णन अवधि जो है यह कितनी है? तो देखिए फ्रेंड्स इसकी घूर्णन अवधि जो है यह 27 दिन 8 घंटे है। 27 दिन 8 घंटे में ही चंद्रमा अपने अक्ष पर एक घूर्णन पूरा करती है, तो लगभग 28 दिन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, 27 दिन 8 घंटा, ठीक है। तो 28 दिन यहाँ पर मान लीजिए। अगर हम सूर्य के संदर्भ में बात करें तो सूर्य के संदर्भ में उनतीस दशमलव पाँच तीन दिन, उनतीस दशमलव पाँच तीन दिन, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा का कारण क्या है? तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा का कारण है उत्तर पूर्व मानसून, ठीक है, लौटती हुई मानसून, जबकि जनवरी फरवरी के महीनों में वहाँ पर तमिलनाडु के तट पर वर्षा होती है, ठीक है। पश्चिमी विक्षोभ आपने देखा होगा, सुना भी होगा, इसके चलते उत्तर भारत के मैदानी भागों में वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है बताइएगा। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा गोदावरी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए और आप बताइए कि दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है? कमेंट करके बताइए दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है। वर्ष जिसमें प्रथम पृथ्वी सम्मेलन आयोजित हुआ था, तो पहला पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में हुआ था, ठीक है। दूसरा पूछे तो दूसरा 2002 में, दूसरा कब हुआ था? 2002 में साउथ अफ्रीका के यानी कि दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग शहर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भारत में रेल मंडलों की वर्तमान संख्या। देखिए फ्रेंड्स यहाँ रेल मंडल मत कीजिए, यहाँ रेलवे जोन बना लीजिए, ठीक है। तो रेलवे जोन की संख्या वर्तमान में अगर बात करें तो वर्तमान में 17 हो गई है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। रेल मंडल की अगर बात करें तो टोटल 73 रेल मंडल है, ठीक है। तो ऑप्शन में कहीं भी मैच नहीं कर रहा है, उस समय 16 था, अभी वर्तमान में 17 हो गया है, ध्यान रखेंगे। देखिए राउरकेला लौह एवं इस्पात संयंत्र किस राज्य में अवस्थित है? तो राउरकेला जो है यह उड़ीसा में है, option number C right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए कि भारतीय राज्य जिससे होकर के कर्क रेखा नहीं गुजरती है, तो फ्रेंड्स कर्क रेखा भारत के 8 राज्यों से होकर के गुजरती है। कौन कौन से राज्य, उंगली पर काउंट कीजिए, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिहार से होकर के नहीं गुजरती है, option number A right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए कारक जो जलवायु को प्रभावित नहीं करता है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पृथ्वी की परिभ्रमण गति, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि जनगणना 2011 के अनुसार किस व्यावसायिक वर्ग में भारत की कार्यशील जनसंख्या की संलग्नता द्वितीय सर्वाधिक रही है? तो द्वितीय सर्वाधिक जो रही है यह किसकी रही है? तो फ्रेंड्स करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तृतीयक की। ठीक है फ्रेंड्स, तृतीयक की कितनी रही है? तो अड़तीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत। ठीक है, ध्यान रखेंगे। प्राथमिक क्षेत्र की सबसे ज़्यादा रही है चौवन दशमलव सात चार प्रतिशत, दूसरे नंबर पर तृतीय क्षेत्र और तीसरे नंबर पर द्वितीय क्षेत्र आता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि यह घर मेरा है और वह तुम्हारा, रेखांकित शब्द क्या है? यह जो रेखांकित किया गया यह घर, ये क्या है? तो फ्रेंड्स देखिए यह जो है एक संज्ञा पद है। ठीक है, यह एक संज्ञा पद है, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शांति से बैठकर अपना काम कीजिए में रेखांकित शब्द क्रिया विशेषण का प्रकार है, किस प्रकार की क्रिया विशेषण का प्रकार है? तो यह जो है शांति से बैठ करके काम करना है, यानी कि यह रीति बता रहा है कि किस प्रकार से, तो शांतिपूर्वक बैठ करके, option number C right answer इसका हो जाएगा। ये जो रेखांकित वाक्य है उसमें से आपको सही जो है चुनना है। देखो तुम जितना खाओगे उतना ही ताकतवर बनोगे, रेखांकित क्रिया विशेषण शब्दों में भेद बताना है आपको कि कौन सा भेद है। तो तुम जितना खाओगे उतना ही ताकतवर होगे, ये किस प्रकार का क्रिया विशेषण है ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स देखिए यह जो है यह क्रिया विशेषण है किस प्रकार का, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा परिणामवाचक, क्योंकि परिणाम बता रहा है कि तुम जितना खाओगे उसका परिणाम क्या होगा, उतना ही ताकतवर होगे। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि इसमें से सही छांटना है आपको। शयनागार, कातर, हिमालय संरचना के आधार पर क्रमशः इनका परिचय देना है। ठीक है, देखिए शयनागार, कातर और हिमालय ये किस प्रकार के शब्द हैं, सही क्रम आपको इसका बताना है। ठीक है, तो देखिए शयनागार जो है यह यौगिक है, कातर जो है यह किस प्रकार का रूढ़ शब्द है। ठीक है, तो देखिए यौगिक, रूढ़ और फिर ये जो होगा हिमालय योग रूढ़, तो ऑप्शन नंबर इसका 43 का डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि बहुव्रीहि समास में क्या होता है। तो देखिए फ्रेंड्स बहुव्रीहि समास में ना पहला पद प्रधान होता है और ना ही दूसरा पद, उसमें एक तीसरा पद बनता है जो कि प्रधान होता है। ठीक है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर 44 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तृतीय पद इसका प्रधान होता है। बहुव्रीहि समास का एक एग्जाम्पल आप बता दीजिए कमेंट करके। देखिए पाठशाला के मेल को कहा जाएगा पाठ प्लस शाला, यानी पाठशाला जो बना है इसके मेल को क्या कहा जाएगा, तो भाई ये क्या हुआ है बताइए, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, सीधी सीधी दिख रहा है एक संयोग हुआ है। ठीक है, option number D correct answer इसका हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि शुद्ध वाक्य इसमें से छांटना है। मेरे दोस्त के पिताजी तंबाकू के पुराने व्यापारी हैं, मेरे पुराने दोस्त के पिताजी तंबाकू के व्यापारी हैं, मेरे दोस्त के पुराने पिताजी तंबाकू के व्यापारी हैं, मेरे दोस्त के पिताजी पुराने तंबाकू के व्यापारी हैं। तो बताइए इसमें से राइट आंसर क्या दिया हुआ है। तो आपने पढ़ा है सभी सेंटेंस को, मेरे दोस्त के पिताजी तंबाकू के पुराने व्यापारी हैं, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। एक बार देखते चलिए चारों ऑप्शन को। ठीक है, चलिए, इसमें से कौन सा शरीर में विटामिन डी बनाता है? तो विटामिन डी जो है हमारे त्वचा के अंदर कोलेस्ट्रॉल की मदद से बनती है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। देखिए करंट अफेयर का क्वेश्चन पूछा गया था कि 2014 का फुटबॉल विश्व कप कहाँ होगा? तो फ्रेंड्स अब जो होगा 2021 में जो होगा वो कहाँ होगा? कतर में होगा। अगला जो होने वाला है 2022 में वो कतर में होगा, ठीक है फ्रेंड्स। और देखिए कतर इसका अब होने वाला है कतर में होगा। 2014 वाला कहाँ हुआ था? तो देखिए 2014 वाला जो है ये हुआ था ब्राज़ील में। कंगारू राष्ट्रीय पशु कहाँ का है? तो ये मुख्य पशु जो है ये ऑस्ट्रेलिया का है, आप सभी को पता है। संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स यह मनाया जाता है 24 अक्टूबर को। 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। Option number A right answer इसका हो जाएगा। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। यहाँ मैं आपको बिहार फायरमैन के लिए रेगुलर वीडियो लेकर आते रहूँगा आपके एग्जाम तक। सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को जब तक आप नहीं दबाएंगे घंटी के निशान को, तब तक नोटिफिकेशन वीडियो का आपके पास नहीं पहुंचेगा, आपको पता नहीं चल पाएगा कि वीडियो अपलोड की गई है या फिर नहीं की गई, इसलिए बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए फ्रेंड्स यूनेस्को का मुख्यालय जो है यह कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा बताइए? करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा पेरिस में, फ्रांस की राजधानी पेरिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संतोष ट्रॉफी किससे संबंधित है? तो संतोष ट्रॉफी फुटबॉल से संबंधित है, ठीक है। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो ये लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था। Option number C right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए इंग्लिश का क्वेश्चन है, इसमें से कह रहा है कि फिल इन द ब्लैंक्स करना है आपको पूरा इसमें। Neither New Year's even nor Valentine days खाली स्थान है a national holiday in India. तो इसका correct answer option number C हो जाएगा, इज का इस्तेमाल होगा यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मतलब हिंदी में कहें तो ना ही नया साल और ना ही वैलेंटाइन डे भारत में राष्ट्रीय हॉलीडे है, यानी कि छुट्टी का दिन है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन हमारा है कि फिल इन द ब्लैंक्स करना है इसमें भी, और इसमें से चुन के आपको भरना। आइदर हिस्टोरिकल ओकेजन और डिस्टिंग्विश्ड पर्सन खाली स्थान है कॉमेमोरेटेड ऑन सेकुलर हॉलीडेज। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आर, ठीक है। चलिए देखिए ओकेजन्स है और पर्सन्स है, तो आर का इस्तेमाल होगा यहाँ पे। Choose the correct option to complete the following sentence. I bought all this book खाली स्थान है ओनली आर एस सेवन हंड्रेड। तो I bought यानी कि खरीदा, बॉट मतलब खरीदा, ऑल this book सभी किताब को, for only seven hundred. Option number D right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स पीडीएफ टेलीग्राम पर मिलेगा, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, मैं आपको दे दूंगा पीडीएफ, निश्चिंत रहिएगा। देखिए identify the word which is always used singular. Singular में देखिए देखने में तो सभी प्लुरल दिख रहा है, लेकिन सिंगुलर में किसका यूज होता है? मीजल्स का। यह बीमारी है मीजल्स, रूबेला आपने सुना होगा। मीजल्स जो है यह सिंगुलर है, डिजीज है, ठीक है, बीमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the young of the goat is kid and देखिए यहाँ पर मैं the young of one goat is kid and that hen is, ठीक है, हैन का जो बच्चा है उसको क्या कहा जाता है, चिक कहा जाता है। Option number B right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए अंडरलाइन किए गए इसमें से है, बताना है कि which of the following sentence one which is underline, choose the word which means most nearly the same as the underline word. यानी कि आप कह सकते हैं कि अंडरलाइन जो वर्ड दिया हुआ है इसका आपको सिनोनिम बताना है, ठीक है, समानार्थी। He did not know that Raman was a treacherous friend. तो देखिए फ्रेंड्स ट्रीचरस का मतलब क्या होता है, तो फॉल्स होता है, झूठा दोस्त होता है, फॉल्स एंड डिसलॉयल फ्रेंड, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स कि इसमें से कौन सा इनकरेक्ट दिया हुआ है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि भारत में खरीफ फसल का मौसम कब होता है, तो खरीफ और रबी आपने सुना होगा, क्लियर। खरीफ फसल जो है वर्षा ऋतु में पैदा की जाती है और यह जुलाई से अक्टूबर माह तक इसका समय होता है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, जुलाई से October, option number C correct answer इसका हो जाएगा, ठीक है। और रबी फसल की बात करें तो रबी फसल का समय क्या होता है, रबी फसल जाड़ के दिनों में उगाई जाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि जैवमंडल में रासायनिक पोषकों का चक्रण होता है, तो फ्रेंड्स यह जो चक्रण होता है यह किसके द्वारा होता है, तो फ्रेंड्स ये होता है सभी के द्वारा, जल के द्वारा भी, वायु के द्वारा भी और भूमि के द्वारा भी। Option number D right answer इसका हो जाएगा। प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है, तो कई बार मैंने भी बताया है, आपने भी पढ़ा होगा, राइबोसोम में। Option number A right answer हो जाएगा। राइबोसोम को कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। खाद्य श्रृंखला में उत्पादक जो है प्रकाश ऊर्जा को बदलते हैं, तो प्रकाश ऊर्जा को उत्पादक, उत्पादक मतलब बताइए उत्पादक कौन कहलाते हैं, उत्पादक मतलब पेड़ पौधे, तो ये प्रकाश ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदल देते हैं, तो फ्रेंड्स यह जो है रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित कर देते हैं। Option number D correct answer इसका हो जाएगा। टू फोर डी क्या है, तो टू फोर डी जो है यह एक खरपतवार नाशी रसायन है, ठीक है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए पुनरुद्भवन की विशेष क्षमता पाई जाती है किसमें, तो फ्रेंड्स यह जो पुनरुद्भवन की पोरीफेरा में पाई जाती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए। पुनरुद्भवन का मतलब है कि अंग टूट जाता है, कट जाता है, तो फिर से नया अंग आ जाता है, तो ये होता है पोरीफेरा में। उसके बाद देखिए आहार श्रृंखला में मौजूद मेढक, टिड्डा, घास और सांप, ठीक है, मेढक है, टिड्डा है, घास और सांप है। यदि घास प्रथम पोषी स्तर है, बिल्कुल है। उसके बाद तो तृतीय पोषी स्तर क्या हो जाएगा, तृतीय पूछा जा रहा है, तो बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा। इसका आंसर आप बताइए कमेंट करके, ठीक है, आसान क्वेश्चन है। देखिए दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में घटी भोपाल गैस दुर्घटना किस जहरीली गैस के कारण हुआ था, तो उस समय रिसाव हुई थी मिथाइल आइसोसाइनेट की। Option number B right answer इसका हो जाएगा। एक खाद्य श्रृंखला के कुछ ही चरण होते हैं, क्योंकि हर चरण पर ऊर्जा क्या होता है, हर चरण पर ऊर्जा जो होता है घटता है। Option number A correct answer हो जाएगा। कैक्टस में पाए जाने वाले अनुकूलन है, तो कैक्टस में क्या पाया जाता है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा बताइए। राइट आंसर इसका हो जाएगा पर्णाभ पर्व और पर्णशूल पाए जाते हैं, ठीक है। Option number C right answer इसका हो जाएगा। आपतन कोण इनके बीच होता है, तो देखिए समझ लीजिए डायग्राम से, आपतित किरण ये हुई परावर्तित किरण, ये हो गया अविलंब, ठीक है। तो आपतन जो है आपतित किरण, आपतन कोण पूछा गया है, तो आपतन कोण किसके बीच में होता है? तो देखिए फ्रेंड्स आपतन कोण जो हो जाएगा, ये देखिए एक ये कोण हुआ, एक ये कोण हुआ, एक ये कोण हुआ, ठीक है। तो देखिए आपतन कोण जो होता है यह किसके बराबर होता है? तो आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, आपने पढ़ा होगा। और प्रश्न में क्या पूछ रहा है? प्रश्न में पूछ रहा है कि आपतन कोण किन के बीच का कोण है? तो यह जो है सतह और अभिलंब के बीच का कोण है, ठीक है। सतह और अभिलंब का बीच का कोण है, सतह और अभिलंब के बीच का। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। प्रत्यावर्ती धारा में क्या होता है बताइए? प्रत्यावर्ती धारा में तो करेक्ट आंसर हो जाएगा धारा की दिशा और धारा का मान दोनों बदलते हैं, ठीक है। Option number C right answer इसका हो जाएगा, ठीक है, दोनों बदलते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए कि विभिन्न रंगों के समूह को क्या कहा जाता है? तो रंगों के समूह को क्या कहा जाता है? तो रंगों के समूह को क्या कहा जाता है बताइए? तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा वर्ण पट्टी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, ये ग्राफ दिया हुआ है और इसमें त्वरण का मान आपको बताना है। देख लीजिए ग्राफ, छोटा भी कर देता हूँ, आपको दिखाई भी दे देगा पूरा। हाँ बताइए। तो फ्रेंड्स करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा 73 नंबर का, बताइए क्या हो जाएगा correct answer? Option number A positive, ठीक है, option number A correct answer इसका हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि यदि अश्व एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वरोही के पीछे की तरफ गिरने की आशंका होती है, या फिर पूछा जाता है कि बस अगर एकाएक चला जाए तो पीछे की तरफ जो है यात्री पीछे की तरफ हो जाते हैं, तो ये किस घटना का कारण है? तो ये राइट आंसर इसका क्या होगा? राइट आंसर फ्रेंड्स इसका हो जाएगा विश्राम का जड़त्व, ठीक है, विश्राम का जड़त्व। और अचानक गति में होती है, रुकती है तो आगे की तरफ झुक जाते हैं, ये होता है गति के जड़त्व के कारण। उसके बाद देखिए न्यूटन का प्रथम नियम जो है जड़त्व का नियम है, आपको पता है किसी प्रतिरोध में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के कारण उत्पन्न ऊष्मा। तो देखिए ये होता क्या है इसका फॉर्मूला, एक्चुअली आपने पढ़ा होगा कि एच एच इक्वल टू होता है I square into R T होता है ना। तो देखिए विद्युत धारा के वर्ग के समानुपाती होता है, विद्युत धारा के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, विद्युत धारा के व्युत्क्रमानुपाती होता है या समय का अनुक्रमानुपाती होता है। तो प्रश्न से आपको दिख रहा है विद्युत धारा के वर्ग के समानुपाती होता है, ठीक है। आई क्या है? विद्युत धारा है, इसी के वर्ग के समानुपाती ये हीट हो रहा है, यानी कि उष्मा हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि प्रकाश की एक किरण एक माध्यम जिसका अपवर्तनांक म्यू वन से चल करके दूसरे माध्यम में अपवर्तनांक म्यू टू में है प्रवेश करती है। अगर आपतन कोण आई है तो अपवर्तन कोण आर है, तब साइन आई बटा साइन are का मान क्या होगा? आपने पढ़ा होगा स्नेल का नियम। तो बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा?
तो फ्रेंड्स राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, म्यू टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, हाँ सेवेंटी एट नंबर देखिए कि दो द्रव्यमानों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल का मान होगा। देखिए ऑब्जेक्ट पाँच किलो का है, ये दस किलो का है, दोनों के बीच की दूरी गिवन है, गुरुत्वाकर्षण बल निकालना है। फॉर्मूला क्या होता है, F equal to G M one into M two बटा आर स्क्वायर, यानी कि दूरी। मास दिया हुआ है एम वन एम टू, पाँच किलो दस किलो, ठीक है, और आपसे आपसे निकालना क्या है, आपको एफ निकाल एफ निकालना है, ठीक है। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, तो पाँच गुना दस पचास हो जाएगा, और दूरी कितनी है दस है, तो दस का स्क्वायर करेंगे तो सौ हो जाएगा, तो पचास बटा सौ गुना जी, ठीक है, यही ना होगा। यहाँ मैं फिर से लिख देता हूँ, जी गुना, देखिए पाँच गुना दस बटा दस दूरी है तो दस का स्क्वायर कर देंगे सौ हो जाएगा, दस नहीं है सौ, पाँच दूना दस, यानी कि जी बटा टू आंसर इसका आ जाएगा। देखिए जी बटा टू कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि कोई स्थिर बल किसी वस्तु पर दस सौ सेकंड के लिए काम कर रहा है, जो वेग का मान 18 किलोमीटर प्रति घंटा से 36 किलोमीटर प्रति घंटा कर देते हैं तो बल का मान क्या होगा। तो फ्रेंड्स देखिए अब इसमें से आपको क्या निकल गया, त्वरण निकल गया ना, त्वरण आपको पता चल गया। तो देखिए m दिया हुआ, m कितना दिया हुआ है, पाँच किलोग्राम, ठीक है। उसके बाद आगे देख लीजिए, हाँ उसके बाद देखिए दिया हुआ है इसमें जो 18 किलोमीटर से छत्तीस घंटा छत्तीस किलोमीटर हो जाती है, यानी कि यू 18 किलोमीटर है, फाइनल वेग 36 किलोमीटर भी हो जाती है, समय दे रखा है, ठीक है। तो आप लोग निकाल लीजिएगा बल का मान, ये निकल जाएगा F equal to M A, पाँच न्यूटन है बल, और एक्सेलरेशन आप इजीली निकाल लेंगे, राइट आंसर 0.25 न्यूटन आ जाएगा। उसके बाद देखिए जब दो समानांतर तारों के बीच एक ही दिशा में विद्युत प्रवाहित हो तो, तो क्या होगा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा वे एक दूसरे को आकर्षित करेंगे, ठीक है, वे एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। उसके बाद देखिए कि यदि किसी द्विघात समीकरण के मूलों का योग हम गुणनफल क्रमशः दिया हुआ है छः और तीन, तो समीकरण क्या होगा। तो फ्रेंड्स ये आसानी से आप लोग बना सकते हैं, आपको फॉर्मूला पता होगा कि x square minus six x plus three equal to zero होगा, ठीक है। देखिए ये योग है और ये गुणनफल दिया हुआ है, तो देखिए कौन सा समीकरण बन रहा है, ऑप्शन नंबर इसका चारों ऑप्शन देख लीजिए, मेरे ख्याल से इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि इनमें से किस परिमेय संख्या को सतत दशमलव के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, तो इसको सॉल्व करके देख लीजिएगा। राइट आंसर मैं बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर ए इसका एक सौ चौबीस बटा एक सौ पैंसठ हो जाएगा। देखिए इसको भी आप लोग सॉल्व कर सकते हैं ईजिली, सबको जोड़ दीजिए तो इसका एलसीएम लीजिएगा तो एक सौ चौवालीस हो जाएगा ना, तो एक सौ चौवालीस प्लस पच्चीस हो जाएगा और इधर एक्स वन प्लस एक्स बटा बारह हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये कितना हो जाएगा, एक सौ उनहत्तर हो जाएगा रूट अंडर और बटा एक सौ चौवालीस, तो रूट अंडर एक सौ उनहत्तर।
बटा एक सौ चौवालीस equal to one plus x बटा बारह। अब ये रूट से बाहर निकल जाएगा तेरह बटा बारह, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर दीजिएगा, एक्स का वैल्यू निकल के आ जाएगा। एक्स का वैल्यू कितना निकल के आ जाएगा, तो देखिए फ्रेंड्स एक्स का वैल्यू एक निकल के आ जाएगा, ठीक है। सॉल्व कीजिएगा। देखिए वृत्तखंड का क्षेत्रफल आपको पता होगा क्या होता है, थीटा बटा एक सौ अस्सी, थीटा बटा तीन सौ साठ into pi r square, theta बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। आर त्रिज्या है, थीटा एंगल है, तो देखिए यहाँ एंगल एक्स दिया हुआ है, तो देख लीजिए एक्स बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर कहाँ दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद देखिए लसा मसा दिया हुआ है, संख्या दिया हुआ है, तो लसा गुना मसा इक्वल टू पहली संख्या गुना दूसरी संख्या, तो ये दिखा मसा दिया हुआ है, ये लसा दिया हुआ है, ग्यारह लसा गुना मसा, लसा कितना है, मसा कितना है ग्यारह, लसा दो सौ तिरपन गुना आर इक्वल टू दो संख्या दिया हुआ है, पहली संख्या गुना दूसरी संख्या चार सौ चालीस। यहाँ से आपको आर की वैल्यू निकाल लेनी है, ठीक है। सॉल्व कर दीजिएगा, आर की वैल्यू निकल के आ जाएगी, कितनी आ जाएगी भाई, तो आर की वैल्यू चालीस आ जाएगी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, सेम फार्मूला हमको लगाना है, ठीक है। क्षेत्रफल लघुखंड का क्या होता है, थीटा बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, थीटा दिया हुआ पैंतालीस डिग्री, are दिया हुआ अट्ठाईस सेंटीमीटर, निकाल लीजिएगा, पाई का वैल्यू बाईस बटा सात रख सकते हैं। राइट आंसर मैं बता देता हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा तीस दशमलव पाँच चार, तो पाँच चार ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, तो तीस दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर होगा। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यदि एक त्रिभुज के शीर्षाभिमुख कोण 130 डिग्री है, ठीक है, शीर्षाभिमुख कोण 130 डिग्री है, उसके बाद कह रहा है कि उसके आधार पर द्विभाजक के बीच का आधार कोण कितना होगा, तो आसानी से मैं एक तो देखिए आधार पर जो द्विभाजकों के बीच का कोण है इतना नब्बे डिग्री हो गया और इसका आधा हो जाएगा तो पैंसठ, तो नब्बे प्लस पैंसठ कितना हो जाएगा एक सौ पचपन डिग्री, करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। आसान आसान मैथ का क्वेश्चन है। देखिए इसका गुणनफल निकालना है इकाई अंक का, तो एक गुना दो और कहीं ना कहीं तो ये जीरो बन जाएगा इकाई अंक, तो जैसे ही जीरो बना सबका जीरो हो जाएगा। यहाँ देख लीजिए एक गुना दो गुना तीन गुना चार गुना पाँच, इकाई अंक मैं सिर्फ लिख रहा हूँ, छः गुना सात गुना आठ गुना नौ। अब देखिए यहाँ तीन दूनी छः, छः कम छः, छः चौका चौबीस, चौबीस पच्चीस कितना हो जाएगा, देखिए चौबीस पच्चीस पाँच चौका बीस और पाँच दूना दस और दो बारह, इकाई अंक कितना आ गया जीरो। अब जीरो में सब कुछ गुना कीजिएगा सब कुछ जीरो कर देगा। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें से देख लीजिए ये भी आसान क्वेश्चन है, कर सकते हैं आप इसको ईजिली, कोई दिक्कत मेरे ख्याल से आपको नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो देखिए एलसीएम कितना आ जाएगा, अल्फा इंटू बीटा, तो एक से अल्फा से अल्फा जाएगा तो ऊपर बीटा हो जाएगा प्लस इधर अल्फा हो जाएगा, यानी कि alpha plus beta into alpha into beta हो जाएगा। तो alpha plus beta equal to क्या होता है, आपको पता है कि अल्फा प्लस बीटा इसमें से माइनस आठ बटा तीन हो जाएगा, माइनस बी बाई ए होता है, ठीक है, माइनस बी बाई ए मूलों का योग और मूलों का गुणनफल, मूलों का गुणनफल कितना होता है, सी बटा ए होता है। तो सी कितना दिया हुआ इसमें देख लीजिए, सी कितना दिया हुआ, दो दिया हुआ, यहाँ देखिए दो दिया हुआ, तो दो बटा कितना हो जाएगा, दो बटा तीन हो जाएगा। तो वैल्यू रख दीजिएगा माइनस आठ बटा तीन और दो बटा तीन, आंसर निकल के आ जाएगा, आंसर आपका निकल के आ जाएगा माइनस चार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि एक व्यापारी वस्तु को बीस प्रतिशत की हानि पर बेच दिया, यदि उस वस्तु को सौ रुपये में अधिक में बेचा होता तो उसे पाँच प्रतिशत का लाभ होता, वस्तु का क्रय मूल्य निकालना है। तो आसान है, चार सौ रुपये इसका आंसर निकल के आएगा, आप लोग निकाल लीजिएगा। देखिए नाभिकीय रिएक्टर में कौन सी ऊर्जा उत्पन्न होती है, आप सभी को पता होगा नाभिकीय रिएक्टर में जो है कौन सी ऊर्जा होती है, बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा। राइट आंसर इसका हो जाएगा नाभिकीय ऊर्जा, ठीक है। नाभिकीय रिएक्टर में ईंधन के रूप में यूरेनियम दो सौ पैंतीस का इस्तेमाल किया जाता है, ध्यान रखेंगे। बायोगैस के अवयव पूछा जा रहा है, तो बायोगैस के अवयव कौन कौन से हैं, तो मीथेन है, हाइड्रोजन है और कार्बन डाइऑक्साइड है। उसके बाद देखिए न्यूक्लियॉन का मान होता है, तो न्यूक्लियॉन का जो मान होता है वो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित अभिक्रिया में जो दिया हुआ है H two S plus C L two two H C L S, ठीक है, इस अभिक्रिया में बताइए कौन किस तरह जो है काम कर रहा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी एल टू जो है ऑक्सीकारक की तरह व्यवहार कर रहा है, ठीक है, option number A right answer इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि नाइट्रोजन गैस के अणु निम्नलिखित के आबंध होते हैं। नाइट्रोजन गैस का, तो नाइट्रोजन का देखिए कितना होता है, एटॉमिक नंबर सात होता है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो पाँच होगा, यानी कि यह तीन इलेक्ट्रॉन या तो ग्रहण करेगा या तीन इलेक्ट्रॉन यह खोएगा, तभी तो स्टेबिलिटी प्राप्त करेगा। तो बताइए देखिए या तो तीन इलेक्ट्रॉन ये ग्रहण करेगा या फिर पांच इलेक्ट्रॉन त्याग देगा। तो पांच इलेक्ट्रॉन त्यागना मुश्किल है, लेकिन तीन इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना इसके लिए आसान है क्योंकि तीन ही करता है। इसमें क्या बनेगा, इसमें बनेगा त्रिसंयोजित, क्योंकि तीन इलेक्ट्रॉन यह शेयर भी कर सकता है, तो option number D right answer हो जाएगा। इस सब क्रिया में आपको बताना है कि ऑक्सीकरण किसका हो रहा है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा अल्युमिनियम का, option number A. Next question देखिए न्यू ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन है, तो फ्रेंड्स ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन जो है ये क्या है, तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा समअवयव है, option number A right answer हो जाएगा, बी राइट आंसर हो जाएगा। एक विलयन का पीएच थ्री है तो उस विलयन का ओ एच इनवर्स माइनस का सांद्रता होगी, तो इसकी सांद्रता होगी कितनी, तो ये होगी दस के पावर माइनस ग्यारह। एक इलेक्ट्रॉन का भार एवं आवेश है, छोटा कर देता हूं ताकि आपके क्लियर दिखाई दे। हाँ, तो देखिए फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर जो है ये हो जाएगा एक बटा अठारह सौ अड़तीसवां प्रोटॉन का भार तथा ऋण आवेश, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर क्या होता है, ऋण आवेश होता है, आप सभी को पता होगा, आवेश ऋण पर, और एक बटा अठारहवां इसका प्रोटॉन का भार होता है। ग्रेफाइट का पेंसिल के रूप में प्रयोग किया जाता है क्योंकि, तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।